नंबर 228 निराकार ब्रह्म भौतिक आकाश के समान विराट नहीं है, वे है अखंड चैतन्य स्वरूप। यह चैतन्य ही सर्वव्यापी है, सब वस्तुओं में ओतप्रोत है। उन्हीं की सत्ता से, उन्हीं के अस्तित्व से समस्त वस्तुओं का अस्तित्व है। उन्हीं की चित प्रभा से, उन्हीं के ज्ञानालोक से जागतिक ज्ञान है। उन्हीं के आनंद से संसार का यत्किंचित आनंद प्रवाह है। इस तरह से वे विराट हैं। ध्यान की सुविधा के लिए आकाश उनकी एक उपमा मात्र है। नंबर 229 ब्रह्मार्पणम ब्रह्म हविर्ब्रह्माग्नो ब्रह्मणाहुतम ब्रह्मवतेन गंतव्यम ब्रह्म कर्म साधिना। होम अग्नि में आहुति दान रूप क्रिया ब्रह्म, आहुति का घृत ब्रह्म, ब्रह्म रूप अग्नि में ब्रह्म रूप होता होम करता है। कर्म में ब्रह्म बुद्धि करके वह ब्रह्म को ही प्राप्त होता है। गीता के इस श्लोक का तात्पर्य है, जो कुछ भी किया जाए ब्रह्म बुद्धि से, अर्थात ब्रह्म के साथ अपने को एक समझकर करना चाहिए, जिसे समस्त जीवन की एक अखंड यज्ञ स्वरूप हो जाएगा। कर्ता, कर्म, करण, अभिष्ट, ये सभी ब्रह्म है। सब ही काम यज्ञ स्वरूप समझो, उन्हीं की आराधना। खाते समय सोचो, खाद्य वस्तु वे ही हैं, भोजन की क्रिया भी वे ही हैं, उनके उपकरण भी अर्थात इंद्रियादि जिनकी सहायता से हम खाते हैं वे ही है, और भोक्ता रसास्वादन करने वाले भी वे ही हैं। ब्रह्म स्वरूप जठर अग्नि में मानो अन्न की आहुति दे रहे हो, इसी ज्ञान से भोजन करो। और खाना ही क्यों, संसार की प्रत्येक वस्तु में, प्रत्येक काम में, प्रत्येक विचार में यही ब्रह्म बुद्धि लानी पड़ेगी। यही है जीव के समस्त कर्म फल नाश का एकमात्र उपाय। कारण उसका कर्म ब्रह्म प्राप्ति को छोड़ और किसी फल को उत्पन्न नहीं करता। हमारे समस्त कर्मों के भीतर, समस्त उद्देश्यों के भीतर मानो हम भगवान की प्रतिष्ठा कर सके, उनका मंगल स्पर्श, उनकी मंगलमयी इच्छा सभी में सब समय हम अनुभव कर सकें। मैं करता हूँ यह अहम बुद्धि त्याग करके समस्त कर्मों का फलाफल हम उन्हें समर्पित कर सकें। इसी बात का इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने उपदेश दिया है। हम लोगों के मठ में प्रायः समस्त केंद्रों में दोनों बार भोजन के पहले इस श्लोक की सम्मिलित स्वर से आवृत्ति की जाती है।
नंबर 230 भक्त राम प्रसाद का इसी आशय का एक अच्छा गीत है। मन कहता है, कहता हूँ काली को भज, चाहे जिस आचार से गुरु प्रदत्त महामंत्र जपे जा, निशिवासर तू प्यार से, सोने में कर प्रणाम बुद्धि, निद्रा में कर माँ का ध्यान, नगर भ्रमण में प्रदक्षिणा है, माँ की तुझको होवे भान, जो कुछ कर्णपुटों से सुन तू, सब ही माँ के मंत्र सही, वर्ण वर्ण का नाम धार कर, काली बावन वर्णमयी। चर्व्य चोष्य और लेहम पेय सब, जितने रस संसार में भोजन करते अनुभव कर तू, आहुति श्यामा अग्नि में। नंबर 231 यह देह अनित्य है, परिणाम में इसके क्रमी और राख बनेंगे और इसके उपादान है दुर्गंधित मल, मूत्र, श्लेष्मा, रक्त, मेद, मज्जा, मांस आदि अपवित्र घृण्य वस्तुएँ। ऐसे एक हाड मांस के पिंजरे में आबद्ध होकर मनुष्य कितना भयानक मोहग्रस्त हो जाता है, इसी में आसक्त होकर और इसी में अहम बुद्धि स्थापित करके रोजमर्रा अनंत दुख भोगता है। फिर भी तो चैतन्य लाभ नहीं होता। महामाया की ऐसी ही माया है। क्या अद्भुत जादू बनाकर रखा है। जो मोक्ष कामी है वे शरीर और इंद्रिय ग्राह्य समस्त वस्तुओं को आसार और अनित्य समझकर इस सर्वनाशकारी मोह जाल का मूलोच्छेद करके नित्य वस्तु के आश्रित होने के निमित्त यत्न परायण अवश्य हो।